Hello friends, welcome to Seema's cook book. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट। इसे बनाना बहुत आसान है। इसके लिए मैं ले रही हूँ एक कप हरी मिर्ची। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और अच्छे से सुखा दिया है। फिर थोड़ा सा तेल और डेढ़ इंच अदरक का और थोड़ा सा हमें लेना है लेमन जूस। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले जो हमने हरी मिर्ची ली है उसकी डंठल निकाल देंगे। ये हरी मिर्ची मैंने सब बहुत छोटी वाली ली है और ये बहुत स्पाइसी होती है और इससे सब्ज़ी का या कोई भी आप स्नैक्स बनाते हो उसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। आप इसको हाथ से भी ऐसे तोड़ सकते हैं, इसका लकड़ी इजीली रिमूव हो जाता है। तो मैंने सारी हरी मिर्ची को अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो चलो अब इसे पीसते हैं। ये मैंने लिया है एक मिक्सी का जार। इसके अंदर डालेंगे अदरक और हरी मिर्ची। अदरक को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर दिया था। अब इसके अंदर डालूँगी मैं थोड़ा सा लेमन जूस और थोड़ा सा ऑयल। आप नमक भी डाल सकते हैं, अगर आपको नमक के साथ पीसना है तो आप नमक के साथ भी पीस सकते हैं। तो देखो तैयार है हमारा अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट। इसको हमें दरदरा पीसना है, एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। और इसे हम करेंगे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर। आप इसको कांच के बर्तन में भी स्टोर कर करके रख सकते हो। और ये कम से कम फ्रिज के अंदर 10 से 15 दिन तक अच्छी रहती है और डीप फ्रिज में मिनिमम आप डेढ़ से दो महीना तक इसको स्टोर करके रख सकते हो। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है। ऑयल डालने से ये अदरक हरी मिर्ची का पेस्ट ऐसा ही रहेगा और बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। अगर ये आपके पास ये पेस्ट रहेगी तो आप कोई भी इस रेसिपी को फटाफट बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स पसंद आए तो प्लीज़ शेयर करो, लाइक करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.